हैलो फ्रेंड कैसे हैं आप आप आफ आप आप अच्छे है तो आपने किसी मोबाइल कर तो चला रहे हों या तो वह हूँ अपने फोन तो जरूर चला रहे हैं और जाए इस बात यूटूब वीडियो देख रहे हैं तो आपके पास Android मोबार बट कभी आपने सोचा है कि सिम कै अपने मोबाइल पर करते हैं वो सब सिम के द्वारे एक्सेस किया जाता है बट आपने कभी यह सुझाया कि आखिर के सिम काम कैसे करते हैं तो वैसे कि लिए फ्रेंड आज की वीडियो में यही बात करने वाँ हूँ कि हाव तू वर्क मोबाइल शिम कार्ड अगर आप जानते है कि सिम कार्ड काम कैसे परते हैं तो आप इस वीडियो के अस्प्रिफ कर सकते हैं और अगर नहीं जानते हैं तो इस वीडियो पर देखते रही मैं फूल डीटियल में इस वीडियो में बताने वाना हूँ कि सीम कार्ट क्या होता है और कैसे काम करता है तो चलिए आगे बड़ाते हैं कि सीम कार्ट होता क्या है अगर हम सीम के फूल फॉरूम जाने तो सीम का जो फूल फॉरूम होता है यानि subscriber identification module यह एक ऐसा system है जिसके जरी आपका mobile network से connect रहता है मतलब जो आपका network service provider है वह है identify कर पाता है कि आपका कौन से phone में कौन सा number अभी service में इक्तमाल किया जा रहा है और आगे आपको क्या-क्या services प्रभाइट करनी चाहिए इन SIM काड़ों में एक IMSI number होता है जिसे हम जनरली इंटरनेशनल मोबाइल सब्सक्राइबर अडेंटिफाइब करते हैं यह नमबर अश्टोर होता है जिसके साथ में एक authentication की होती है इसके द्वारा आपको identify किया जाता है SIM का क्याने की integrated circuit जिसका उदेशनल मोबाइल सब्सक्राइबर अडेंटिफाइब क्याने की IMSI number और उससे संबंदित authentication की कोशुदचित रुप से अस्टोर करना जिसका इस्टमाल mobile telephone device जैसे की mobile phone या computer प्र दोस्तों अपने SIM card में एक बहुत बड़ा number देखेंगे आप लोग इस number को हम ICCID number कहते हैं यानि एक integrated circuit card identity कहते हैं यह number आपको SIM card को identity करता है कि आपका वो SIM जो आप यूज करें वो भ्याली डखाया यानि कई SIM card आप contact information अस्टोर करना भी संबह होता है SIM card का उपयोग satellite phone भी कि जाता है यानि कि एक SIM card में unique serial number ICCID IMSI number security authentication key अस्थानिय network से संबर्धी temporary जानकारी उपयोग करता कि सेवाओं की शूची और दो password सामिल होता है पहला pin होता है यानि कि personal identification number और दूसरा होता है पूप मैंने personal unblocking code जो pin unblocking के लिए है SIM कई अन्य carrier specific data को भी अस्टोर करता है जैसे कि MSSC यानि short measure service center number service provider name SPN service dialing number HDN नगी valid added service BAS various data capacities आते हैं जो कि 8KB से लेके 256KB तक होता है जिसमें अधिक्तम 200 contact तक अस्टोर किये जाता है अब हम आते हैं कि SIM कितने परकार के होते हैं देखिए basically SIM एक ही परकार की होती है जिसे हम divide करतर के अलग-अलग नामों से जानते हैं जैसे कि पहले SIM card का size होता था वो David card जोता होता है बट अभी काफी समयों से extender size चलता है अस्टेंडर SIM का size होता है 25 x 15 जो लगभग अस्टेंडर साइज जो है आज के SIMों से बड़े होते थे और अभी भी है अस्टेंडर SIM आउसी माइक्रो SIM होता है और सेकेंड जो है माइक्रो SIM है जो 2010 के बाद यूज किया जाता है इसका size जो होता है 15 x 20 mm और ठर्ड जो हता है Nano SIM इसका size है 20.3 x 8.8 mm फ़र कॉंबी SIM कॉंबो SIM आउस्टेंडर SIM को ही 3 भागों में काटा हुआ रहता है अनिकी आप SIM देते हैं जिसे में आगो break कीजिएगा उसको एक दाग दिया हुआ रहता है उसको break कीजिएगा तो SIM साइट में divide होता है extender, Micro और Nano एकी SIM में अगर आप Micro यूज करते हैं तो SIM को push करना है वो टूट जाएगी और Micro बन जाएगी Mobile Service Identify को SIM card से network find करता है और उसी IMSI के साथ एक authentication key होता है जो network के पास access के लिए request भेजता है network वही IMSI के authentication key के लिए एक अपनी database में देखता है देखने के बाद network एक random number जैसी की X generate करता है फिर network में X phone के पास भेजता है phone X को receive करते ही SIM card में authentication key की मदद से एक new number जैट होता है अब यहाँ एक creator wire Y को वापस network के पास match करने के लिए भेजता है network generate किया हुआ number X और SIM card generate किया हुआ number Y यह दोनों अगर match होगी है तो आपकर SIM card legal grossit किया जाएगा और उसी service को चालूट किया जाता है जैसे ही अपने SIM card को mobile में हम attach करते है एक authentication की generate करता है जो network के पास है और देखिए जब आप अपने phone से कोई number dial करते है तो phone अपने सबसे नजदी की server station पर एक signal भीता है उसके बाद server station उस signal को आपके द्वारा dial किये गए number पर send कर देता है तब जाकर आपका call connect होता है और आप किसी से बात करते हैं तो दोस्तो आप आप समझ गी होगी आपका जो SIM है और कैसे काम करते हैं SIM क्या होती है किस चीजों काबान ही होती है अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो वाके में अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देजिया अगर अच्छा नहीं लगा तो लाइक दी करते हैं दोस्तो दोस्तो बटाना चाहते हो तो ज़रू केजिए और फाइनली एक रिजोंट और रोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूरेज प्लस बेल आइकन जरूर दुरूराएं मिलते हैं नेट्स वीडियो में करते हैं बाई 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 थैंसी पर वासेंगी